Hello and welcome to Giriraj Himachal. Giriraj Himachal channel पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम नवंबर महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं वो सब डिस्कस करेंगे। यह वीडियो चार पार्ट्स में होगी and this is part four of November month. इस वीडियो के अंत में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, एक हज़ार दस करोड़ रुपए की कृषि परियोजना जाइका का शुभारंभ कहाँ से किया गया है? Where was the one thousand ten crore rupees agricultural project J I C A launched? तो जाइका का जो दूसरा चरण है उसकी कुल लागत रहेगी एक हज़ार दस करोड़ रुपए और इसको हाल ही में लॉन्च किया गया है फ्रॉम धर्मशाला। तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने धर्मशाला में राज्य के लिए जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी के आर्थिक सहयोग से एक हज़ार दस पॉइंट सिक्स करोड़ रुपए की हिमाचल प्रदेश फसल विविधीकरण संवर्धन परियोजना के चरण दो का शुभारंभ किया है। हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या का नब्बे प्रतिशत से अधिक गांव में निवास करता है और लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या अपनी आजीविका के लिए कृषि क्षेत्र पर निर्भर है। जाइका सहायता प्राप्त फसल विविधीकरण परियोजना के दूसरे चरण को सभी बारह जिलों में लागू किया जाएगा और इससे राज्य के किसान परिवारों की सामाजिक आर्थिक स्थिति को अधिक बढ़ावा मिलेगा। परियोजना का पहला चरण दो हज़ार ग्यारह में प्रायोगिक आधार पर राज्य के पांच जिलों में मंडी, कांगड़ा, हमीरपुर, बिलासपुर और ऊना में क्रियान्वित किया जा रहा है, जिससे इन जिलों के किसानों की अर्थव्यवस्था बदल गई है। इस परियोजना का जो मुख्य उद्देश्य है वह है फसल विविधीकरण के एक सफल मॉडल का प्रसार करना और दो हज़ार इकतीस तक परियोजना क्षेत्र में सब्जी उत्पादन क्षेत्र को पच्चीस सौ हेक्टेयर से बढ़ाकर के सात हज़ार हेक्टेयर करना। क्वेश्चन नंबर टू, पीठासीन अधिकारियों का अखिल भारतीय सम्मेलन हिमाचल में कहां आयोजित किया गया? Where was the all India conference of presiding officers held in HP? तो हिमाचल प्रदेश में विधानसभा भवन में इसका आयोजन किया गया, शिमला के विधानसभा भवन में। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। हालांकि ये वर्चुअली ऑनलाइन आयोजित किया गया था। बयासीवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन शिमला में आयोजित किया गया। इस अवसर पर श्री जयराम ठाकुर ने प्रधानमंत्री से कांगड़ा जिले के धर्मशाला में राज्य के लिए राष्ट्रीय ई अकादमी स्वीकृत करने का आग्रह किया है। तो यह इंपॉर्टेंट फैक्ट इस क्वेश्चन में आपका बनता है कि राष्ट्रीय ई अकादमी की स्थापना हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर की जाएगी? तो धर्मशाला में की जाएगी, इसका आग्रह किया गया है। ठीक है, अभी कंफर्म नहीं हुआ है, इसका अभी प्रधानमंत्री जी से रिक्वेस्ट किया गया है कि धर्मशाला में राष्ट्रीय ई अकादमी की स्थापना की जाए। गौरतलब है कि हिमाचल प्रदेश भारत का पहला राज्य है जिसने अपनी विधानसभा में कागज रहित काम शुरू किया है, जिसे अब ई विधान के नाम से जाना जाता है।
क्वेश्चन नंबर थ्री, मुख्यमंत्री एक बीघा योजना कब शुरू की गई? When was मुख्यमंत्री एक बीघा योजना लॉन्च्ड? तो मुख्यमंत्री एक बीघा योजना लॉन्च की गई 21 मई 2020 को। बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। आइए इस योजना के बारे में जान लेते हैं। प्रदेश की ग्रामीण महिलाओं की आर्थिकी को सुदृढ़ करने के साथ साथ स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को खाद्य सुरक्षा तथा आजीविका के अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से प्रदेश में मुख्यमंत्री एक बीघा योजना क्रियान्वित की जा रही है। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने 21 मई 2020 को इस महत्वाकांक्षी योजना का शुभारंभ किया था। इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वह है महिलाओं तथा स्वयं सहायता समूह से जुड़ी हुई महिलाओं को आर्थिक रूप से सुदृढ़ करना, इसके साथ साथ उन्हें बैकयार्ड किचन गार्डनिंग के लिए भी प्रशिक्षित करना है। यह योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन और मनरेगा के बीच एक अभिसरण योजना है। मुख्यमंत्री एक बीघा योजना के तहत प्रदेश में भूमि सुधार, नर्सरी उत्पादन, फलदार वृक्षारोपण, केचुआ खाद गड्ढा निर्माण, सिंचाई और जल संचयन संरचना निर्माण और गौशाला निर्माण जैसे कार्य किए जा रहे हैं। प्रदेश में वर्ष 2020-21 में इस योजना के अंतर्गत ग्यारह हज़ार दो सौ चौवन कार्य स्वीकृत किए गए, जिसमें से एक हज़ार छह सौ नब्बे कार्य पूर्ण कर लिए गए हैं। योजना के अंतर्गत प्रदेश में अब तक विभिन्न कार्यों पर लगभग सत्रह दशमलव नौ एक करोड़ रुपया खर्च किया जा चुका है। वर्ष 2021-22 के दौरान प्रदेश के विभिन्न जिलों में इस योजना के अंतर्गत बाईस सौ इक्यासी कार्य स्वीकृत किए गए हैं, जिसमें से एक हज़ार पैंतालीस का कार्य आरंभ किया जा चुका है और चालू वित्त वर्ष में अब तक आठ सौ बावन कार्य पूर्ण कर लिए गए हैं। प्रदेश में इस वर्ष अब तक चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए इस योजना पर खर्च किए जा चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, स्वर्णिम हिम महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? स्वर्णिम हिम महोत्सव का आयोजन किया गया नई दिल्ली में। ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। हिमाचल प्रदेश के 50 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में राज्य भर में मनाए जा रहे स्वर्णिम हिमाचल समारोह के अंतर्गत आवासीय आयुक्त कार्यालय और हिमाचल सोशल बॉडीज फेडरेशन द्वारा संयुक्त रूप से गत दिनों हिमाचल भवन नई दिल्ली में स्वर्णिम हिम महोत्सव का आयोजन किया गया। इस अवसर पर फेडरेशन द्वारा स्वर्णिम हिमाचल चित्रकला प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें दिल्ली एनसीआर में रहने वाले हिमाचल प्रदेश के बहत्तर बच्चों ने भाग लिया। विशेष ओलंपिक भारत की अध्यक्षा मल्लिका नड्डा ने इस अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत की। क्वेश्चन नंबर फाइव, ग्रामीण विकास 2021 के लिए विज्ञान और तकनीक के उपयोग के लिए प्रतिष्ठित जमना लाल बजाज पुरस्कार के लिए किस वैज्ञानिक का चयन हुआ है? Which scientist has been selected for the prestigious Jamna Lal Bajaj award for the use of science and technology for rural development? तो देखिए, इस वर्ष रूरल डेवलपमेंट में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का यूज़ करने के लिए हिमाचल प्रदेश के डॉक्टर लाल सिंह का चयन हुआ है इस प्रेस्टिजियस जमनालाल बजाज पुरस्कार के लिए। तो सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। ये हम आ गए हैं बजाज ग्रुप की वेबसाइट पर और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Gandhian warriors honoured with Jamnalal Bajaj award 2021। तो मिस्टर धर्मपाल सैनी है, ये छत्तीसगढ़ से हैं, इनको अवार्ड मिला है फॉर कंस्ट्रक्टिव वर्क, ठीक है। और डॉक्टर लाल सिंह ये हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं, इनको अवार्ड मिला है for application of science and technology for rural development. और सिस्टर लूसी कुरियन ये महाराष्ट्र से बिलोंग करती हैं, इनको अवार्ड मिला है for development and welfare of women and child. और mister David H Albert United States of America से बिलोंग करते हैं, इनको अवार्ड मिला है for promoting Gandhian values outside India. So इन चार मुख्य व्यक्तित्वों को अवार्ड दिया गया है। जमनालाल बजाज पुरस्कार के लिए डॉक्टर लाल सिंह को बधाई दी है मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने। ग्रामीण विकास 2021 के लिए विज्ञान और तकनीक के उपयोग के लिए प्रतिष्ठित जमनालाल बजाज पुरस्कार के लिए शिमला की गैर सरकारी संस्था हिमालयन अनुसंधान ग्रुप के चयन के लिए निदेशक डॉक्टर लाल सिंह को बधाई दी है मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने। मुख्यमंत्री ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्र से संबंध रखने वाले व्यक्ति के लिए यह एक असाधारण उपलब्धि है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि प्रदेश में पहली बार किसी वैज्ञानिक का चयन इस प्रतिष्ठित पुरस्कार के लिए किया गया है। वर्ष 1978 से प्रदान किए जाने वाले इस पुरस्कार में 10 लाख रुपए की नगद राशि दी जाती है। इसके अलावा ट्रॉफी और प्रशस्ति पत्र भी प्रदान किए जाते हैं। तो यह इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों को याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हिमाचल प्रदेश में इस वर्ष कितने कृषक उत्पादक संगठन फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन बनाने का लक्ष्य रखा गया है? A target has been set to form how many farmers producers organisations in the Himachal Pradesh this year. तो इस वर्ष एफ पी ओ हंड्रेड की संख्या में बनाने का लक्ष्य रखा गया है। कितने एफ पी ओ बनाए जाएंगे हिमाचल प्रदेश में? वन हंड्रेड। ठीक है, बीस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। केंद्र सरकार ने टारगेट रखा है कुल दस हजार नए एफ पी ओ बनाने का। ठीक है, इस कड़ी में प्रदेश में इस वित्तीय वर्ष में सौ संगठन बनाने का फैसला लिया गया है। हर संगठन में कम से कम सौ किसान बागवान शामिल करना अनिवार्य रहेगा। प्रदेश में पहले से गठित करीब चालीस सहकारी समितियों को एफ पी ओ के तौर पर परिवर्तित करने की भी योजना है। एफ पी ओ किसानों बागवानों का एक समूह होगा जो कृषि बागवानी उत्पादन कार्य में लगा हुआ हो। यह संगठन कृषि और बागवानी से जुड़े व्यावसायिक गतिविधियों को चलाएगा। एक समूह बनाकर उसे कंपनी एक्ट में पंजीकृत भी करवाया जा सकता है। संगठन के माध्यम से खाद, बीज, दवाइयाँ और कृषि उपकरण खरीदना आसान होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? When is national press day celebrated? राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है सोलह नवंबर को। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। Question number eight, Sirmaur battalion जो बाद में दूसरी गोरखा राइफल्स के नाम से जानी गई का गठन कैप्टन फ्रेडरिक यंग ने किस वर्ष किया?
In which year was the Sirmaur Battalion, later known as the Second Gorkha Rifles, raised by Captain Frederick Young? Captain Frederick Young ने 1815 में सिरमौर बटालियन का गठन किया था, जिसको कि बाद में सेकंड गोरखा राइफल्स के नाम से भी जाना गया। सो सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐतिहासिक धार्मिक स्थल हाटकोटी, हाटकोटी किस जिले में स्थित है? In which district is the historical religious place Hatkoti located? Hatkoti located है शिमला जिले में। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। पिक्चर में आप देख पा रहे हैं हाटकोटी मंदिर को, ये है इसका मुख्य द्वार, और मुख्य द्वार को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? खोली कहा जाता है। ठीक है, इसी खोली से हाटकोटी मंदिर परिसर में प्रवेश किया जाता है। तो यह इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टेन, सिरमौर जिले के किस क्षेत्र में राजकीय डिग्री कॉलेज की स्थापना की जाएगी? In which area of Sirmaur district the government degree college will be established? तो सिरमौर जिले के नोहराधार में, ठीक है, राजकीय डिग्री कॉलेज की स्थापना की जाएगी। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसके अलावा जो हरिपुर धार है वहां पर हिमाचल प्रदेश राज्य विद्युत बोर्ड का उपमंडल खोला जाएगा और गत्ताधार में जल शक्ति कनिष्ठ अभियंता कार्यालय खोला जाएगा। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने घोषणा की है कि काला अम्ब में उप तहसील खोली जाएगी। तो यह इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप लोगों को याद रखना है। इसके अलावा कुछ वन लाइनर्स क्वेश्चन भी थे इस बार के गिरिराज समाचार पत्र में, वो भी हम कवर कर लेते हैं। मनाली और लेह के बीच पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नामाधीन बनी अटल टनल सुरंग हिमाचल की किस श्रृंखला पर बनी है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा पूर्वी पीर पंजाल श्रृंखला पर अटल टनल सुरंग का निर्माण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य दालचीनी की संगठित खेती करने वाला पहला राज्य बना है? दालचीनी की संगठित खेती करने वाला पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश। ठीक है, यह आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के कुल कितने राज्य घरेलू उत्पाद का लगभग कितना प्रतिशत कृषि तथा इससे संबंधित क्षेत्रों से प्राप्त होता है? तो लगभग 10% कृषि और इससे संबंधित क्षेत्रों से प्राप्त होता है कुल राज्य घरेलू उत्पाद का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रियासत के शासक को सात धारों का स्वामी कहा जाता है? तो बिलासपुर, बिलासपुर रियासत के शासक को सात धारों का स्वामी कहा जाता है। यह इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोगों को याद रखनी है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे कम गांव है? हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में सबसे कम गांव है। वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, आप लोगों को ये सब याद रखना है। अब आपके लिए आज का सवाल, इस सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है। उत्तर भारत की पहली हर्बल मंडी कहाँ स्थापित की जाएगी? Where will the first herbal market of North India be established? Options are Kinnaur, Shimla, Solan, Mandi. So जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का right answer. So friends, thanks for watching. इस वीडियो में इतना ही। Keep watching our video. Thank you very much.